नमस्कार, फेस टू फेस में आज हमारे साथ उन्नीस सौ सत्तानवे बैच के आईपीएस और उत्तराखंड के एसडीआरएफ के आईजी संजय गुंज्याल जी हैं। तो आइए चलते हैं गुंज्याल साहब के पास और पूछते हैं कि क्या अनुभव है उनका एसडीआरएफ के साथ काम करने का और एसडीआरएफ का गठन जिस उद्देश्य के लिए हुआ था उस उद्देश्य में एसडीआरएफ कितना आगे बढ़ गई है।
देखिए, उत्तराखंड जैसे पर्वतीय राज्यों में जहाँ पर जहाँ की भौगोलिक विशेषता के कारण ये हमारा जो राज्य है ये किसी भी प्रकार की प्राकृतिक आपदाएँ, चाहे वो लैंडस्लाइड हो, अर्थक्वेक हो, फ्लड हो, इवन अगर आप नेचुरल डिजास्टर जितने भी आप देखेंगे, सिर्फ कोस्टल एरिया के डिजास्टर जैसे कोस्टल एरिया में जैसे कभी सुनामी आ जाता है, उस तरह के डिजास्टर को छोड़ दिया जाए तो हर तरह के डिजास्टर का इतिहास उत्तराखंड में रहा है। और ये इतिहास ही अपने आप में एसडीआरएफ जैसी ऑर्गेनाइजेशन की प्रासंगिकता को बताने के लिए काफ़ी है। और ये बात ज़रूर है कि 18 साल होने को है और जो एसडीआरएफ है ये 2013 में जब केदारनाथ की त्रासदी हुई उसके बाद ही इस संगठन को बहुत तेज़ी से बनाया गया, लेकिन इसकी प्रासंगिकता लगातार रही है। और इतने कम समय में, क्योंकि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अगर देखा जाए तो ये जो तीन चार साल का अंतराल है वो बहुत छोटा होता है, लेकिन इतने छोटे अंतराल में जिस तरह की काम रही है, उपलब्धि रही है और डिजास्टर के लिहाज से इतने वल्नरेबल स्टेट में जो कम समय में एसडीआरएफ ने पहचान बनाई है, ये अपने आप में काबिल तारीफ़ तो है ही और पुलिस डिपार्टमेंट का एक महत्वपूर्ण अंग के रूप में अब एसडीआरएफ स्थापित हो चुका है।
एनडीआरएफ की तर्ज पे एसडीआरएफ का गठन तो जरूर हुआ सर, लेकिन इसमें जो संसाधन एनडीआरएफ के पास है अगर उससे तुलना करें तो एसडीआरएफ कहीं खड़ी मिलती ही नहीं।
जो ह्यूमन रिसोर्स है वो हमारे पास बहुत अच्छा है, ट्रेनिंग बहुत अच्छी है और जो लेटेस्ट इक्विपमेंट है उसमें मैं ये भ्रांति है कि हमारे पास नहीं है। अगर देखा जाए तो एनडीआरएफ के पास जितने भी इक्विपमेंट है, हो सकता है संख्या में वो कम हो, लेकिन ऑलमोस्ट सभी तरह के इक्विपमेंट हम लोग के पास भी है। और इस दिशा में जो हमारा ऑलरेडी एक बटालियन हेडक्वार्टर जो कि जॉली ग्रांट के पास में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से हमें लैंड मिल चुकी है, उस पर एक पूरा बटालियन बनना और बटालियन बनने के साथ साथ उसमें एक बहुत बड़ा एक ट्रेनिंग सेंटर भी बनेगा। वो ट्रेनिंग सेंटर एसडीआरएफ के द्वारा संचालित किया जाएगा और उसको डिजास्टर डिपार्टमेंट के माध्यम से यूडीआरपी प्रोजेक्ट के तहत वर्ल्ड बैंक उसको फंड कर रहा है।
थोड़ा संक्षिप्त में बताएं सर कि जो एसडीआरएफ है इसका एनडीआरएफ से क्या रिश्ता है?
देखिए, जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट है 2005 में, क्योंकि पहले तक क्या माना जाता था, जितने भी यूनिफॉर्म सर्विसेज है और इस तरह के जितने भी चाहे पुलिस हो, ये माना जाता था कि डिज़ास्टर होने के बाद या डिज़ास्टर जब हो रहा हो उस दौरान इनका रोल है। आई I mean mean, जो पोस्ट डिजास्टर इनका ज़्यादा रोल है। लेकिन एक्चुअल में अगर डिजास्टर को एक हॉलिस्टिक अप्रोच के साथ, एक इंटीग्रेटेड एफर्ट के साथ देखा जाए तो डिजास्टर को हमें पूरे सर्वांगीण तरीके से मैनेज करना चाहिए, टैकल करना चाहिए। उसके लिए प्री जो डिजास्टर एक्टिविटीज़ है वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जो कि ड्यूरिंग डिजास्टर और पोस्ट डिजास्टर है। उस लिहाज से 2005 में एक्ट आया, एनडीआरएफ की अवधारणा आई और एनडीआरएफ बनाया भी इस तरह से था कि वो धीरे धीरे स्टेट को भी जो एसडीआरएफ या अन्य जो यूनिट है उसके माध्यम से स्टेट भी अपने आप में आ, किसी मतलब सेंटर की एजेंसी पे निर्भर न रहे। ये बात ज़रूर है कि कुछ राज्यों में एसडीआरएफ बना और कुछ हमारे जैसे गुजरात का चाहे भुज हो या उड़ीसा का साइक्लोन हो, उसमें जो अनुभव रहे थे उस अनुभव में के आधार पे ही ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट और एनडीआरएफ को बनाया गया। और एसडीआरएफ यहाँ जो बना है वो केदारनाथ त्रासदी के बाद बना था और एसडीआरएफ की जो प्रारंभिक जितनी भी ट्रेनिंग है वो एनडीआरएफ के द्वारा ही कराया गया था। उसके बाद कुछ जो एक्सपर्टीज है जिसमें जैसे हमारे पास यहाँ की भौगोलिक चुनौतियों के हिसाब से हमने एक रिवर और वाटर रेस्क्यू की एक अलग से टीम बनाई। वैसे यहाँ पर अगर देखा जाए तो बहुत ऊंची ऊंची चोटी है, हाई एल्टीट्यूड एरिया है, माउंटेन्स है, वहाँ पर कई बार एसओएस कॉल आ जाता है, हमें रेस्क्यू के लिए लोग को भेजना पड़ता है। तो हमने हाई एल्टीट्यूड की भी एक अलग टीम बनाई है। तो जहाँ पानी है, ऊंचाई के स्थान है, वैसे ही अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए हमने डॉग स्क्वाड एक अलग से कैनाइन का यूनिट बनाया, क्योंकि आप जानते हैं कि जो डॉग्स में जो उसकी क्षमता होती है वो किसी इक्विपमेंट या ह्यूमन से ज़्यादा है। तो कई बार अगर यहाँ अर्थक्वेक का एरिया है, अगर डिब्रेस में कोई आदमी विक्टिम पड़ा है तो हम डॉग के माध्यम से भी उसको ट्रैक कर सकते हैं, या कोई आदमी जंगलों में खो गया है तो उसको ट्रैक करने में डॉग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। ऐसे ही हमारे पास पैरामेडिक का अलग से स्टाफ है और धीरे धीरे हमने एक वन जो सी बी आर एन एक अलग से यूनिट है जिसमें कि रेडियो एक्टिविटी या केमिकल इस तरह के अगर डिजास्टर हो तो उससे टैकल करने के लिए एक छोटी सी यूनिट हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं।
बात हो रही सर एसडीआरएफ की, तो एक बात, एक सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है कि जैसा कि मुझे जानकारी है कि यहाँ कोई भी पद परमानेंट नहीं है, अस्थायी नहीं है, तो होता क्या है कि जैसे आप, आपने एज ए आईजी यहाँ चार साल ये काम किया और एक एक्सपीरियंस गेन किया, अब जब उस एक्सपीरियंस को एसडीआरएफ और इस स्टेट को लाभ मिलने का समय आए तो आपको सिविल पुलिस में भेज दिया जाए या इसी तरह के अन्य जो एम्प्लॉइज है जो काम करने वाले हैं, तो यह एक तरह का एक नकारात्मक पहलू है, इसका पक्ष है।
सवाल बड़ा टेक्निकल तो है और बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन इसके पीछे जवाब को अगर आप सीधे तौर पे देखें तो लगता है जो आप कह रहे हैं सही है, लेकिन अगर इसको इसके दूरगामी प्रभाव को देखा जाए तो ये जो व्यवस्था है, ये व्यवस्था जानबूझ के एक डेपुटेशन बेस्ड फोर्स बनाई गई।
और इसमें हम मिनिमम तीन साल या पाँच साल जो भी है वो जो चाहे किसी भी रैंक है उसको रखते हैं। इसका एक आधार तो यह है कि हम इस एसडीआरएफ को जो मिनिमम एज है वो फोर्टी के बिलो रखना चाहते हैं। जो यंग एनर्जेटिक, क्योंकि फिजिकली जो है ज़्यादा स्ट्रांग तो होता ही है, तो उस लिहाज से 40 के नीचे रखना तो एक उसका उद्देश्य है। लेकिन जो दूरगामी उसका प्रभाव है, क्योंकि आप जानते हैं कि ये एसडीआरएफ में पुलिस के जितने भी विंग है, चाहे सिविल हो, चाहे एपी हो या फिर पीएसी, रेडियो, हर कोई आ सकता है, इंटेलिजेंस से भी आ सकते हैं। और जब ये आ सकते हैं तो हमारा ये है कि जब भी कभी कोई डिजास्टर होता है तो दूर दराज के दुर्गम क्षेत्रों में जो चौकी में पोस्टेड जो कांस्टेबल है वही सबसे पहले रिस्पांस देता है। इवन एसडीआरएफ उसके बाद ही पहुंचती है और एनडीआरएफ तो सेंटर से आ रही है तो उसे और ज़्यादा समय लगेगा, या सेंटर की जो बाकी एजेंसी है, आर्मी है, वायुसेना है, उसको और ज़्यादा समय लगता है, क्योंकि एक प्रोसेस में ही टाइम लग जाता है। तो जो वहाँ लोकल चौकी में या थाने पे तैनात पुलिसकर्मी है, वो शुरुआती जो डिजास्टर आने के बाद गोल्डन आवर कहते हैं, वो किसी के जीवन या मरण के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट समय होता है। और उस समय अगर हमने सही तरीके से प्रॉपरली रिस्पॉन्स दे दिया तो आप मान सकते हैं कि वो सबसे इफेक्टिव हो सकता है, किसी की जान बच सकती है। इसके पीछे अवधारणा यह है कि हम धीरे धीरे करके हम सारे पुलिस फोर्स को इस तरह से ट्रेनिंग प्रदान करें कि वो किसी पे निर्भर ना हो और डिजास्टर के समय वो बिना किसी पे निर्भर या बाहरी सपोर्ट के वो स्वयं वहाँ रिस्पॉन्स कर सके।
बात करें पुलिसिंग की, अठारह सौ इकसठ के एक्ट के साथ जब भारत में पुलिस सिस्टम पैदा हुआ अंग्रेजों के समय में और 2018 आज चल रहा है, तो इस दौर में बहुत कुछ बदल गया। पुलिस भी बहुत तेज़ी से बदली और आज पुलिसिंग में भी पब्लिक को जोड़ा जा रहा है, जन सहभागिता का एक कंसेप्ट पूरे देश की पुलिसिंग में चल रहा है। तो क्या आपको as S D R F I G लगता नहीं कि उत्तराखंड जैसे स्टेट में जहाँ पे एस डी आर एफ की बहुत ज़रूरत है, वहाँ की जो जो पाठ्यक्रम होते हैं, जो सिविलियंस हैं, जो कॉमन मैन हैं, उनमें ये अनिवार्य कर दिया जाए कि एक प्राइमरी एजुकेशन जो डिजास्टर मैनेजमेंट की है वो सारे ही नागरिकों को दी जाए। अगर इसका बात करें इसकी तो आप आप एज आई जी आप क्या कहना चाहेंगे इस कंसेप्ट पे?
ये जो आपने सवाल के साथ साथ एक बहुत अच्छा सुझाव दिया, ये बिल्कुल रिलेवेंट है। आपसे मैं हंड्रेड परसेंट सौ फीसदी सहमत हूँ कि जितने भी पाठ्यक्रम है स्कूल कॉलेजेस में एक कंपलसरी चैप्टर के रूप में, क्लास के रूप में डिज़ास्टर मैनेजमेंट या डिज़ास्टर से लड़ने के जितने भी तरीके हैं वो बच्चों को सिखाया जाना चाहिए। और ये हमारे मैंडेट का हिस्सा भी है। अगर आप देखेंगे जो हमारा सो कॉल्ड पीस टाइम है, जैसे अभी बरसात का समय है तो हमारी जितनी भी एसडीआरएफ की यूनिट है जगह जगह प्री पोजीशन है, खासकर दुर्गम क्षेत्रों में पोस्टेड है। जैसे ही वह बरसात पूरा हो जाएगा तो ये लोग फिर मेन मेन हेडक्वार्टर्स में, कंपनी हेडक्वार्टर्स में या बटालियन हेडक्वार्टर्स में आते हैं। उस दौरान ये फिर हम जितने भी स्कूल कॉलेजेज है वहाँ पर क्लासेस लेते हैं, वहाँ पर जाके उन्हें डेमो दिखाते हैं और उन्हें जो भी उस एरिया में जो जिस तरह के डिजास्टर की बारंबारता या फ्रीक्वेंसीज रही है या एंटीसीडेंट रहा है, उसके आधार पर उससे लड़ने के हम तरीके बताते हैं। और अगर हम स्कूल कॉलेजेस में या जितने भी शिक्षण संस्थान में इस तरह के पाठ्यक्रम को और मजबूती के साथ और प्रभावी तरीके से अगर लोगों में जन जागरूकता फैलाए उस माध्यम से, तो यकीनन जो डिज़ास्टर का जो के लिहाज से जो हम प्रिपेयर्डनेस करते हैं या इसको मिटिगेट करने के लिए हम लोग जो तमाम एक्टिविटीज़ करते हैं, उसका एक one of the best activity में ये माना भी जाता है। हम इस दिशा में काम भी कर रहे
बिल्कुल सर, बहुत सारी बातें हमने एसडीआरएफ से की। आप पुलिस मॉडर्नाइजेशन विभाग भी आपके पास है, आधुनिकीकरण का। आपने एक मोबाइल ऐप भी बनवाया है, उसकी क्या स्थिति है, उसके बारे में भी शायद अपडेट होंगे कि उसका क्या रिस्पॉन्ड मिल रहा है आम जनता का।
हैं। मोबाइल ऐप हमने काफ़ी लंबे समय पहले, जब मैं आज से कुछ साल पहले डीआईजी रेंज था, तब बनाया था। और मोबाइल ऐप बनाने का एकमात्र रीज़न था कि जो तमाम जो लोग थाने चौकी छोटे छोटे काम के लिए घूमते हैं और वहाँ चक्कर काटते हैं अपनी शिकायत को दर्ज कराने के लिए, उसे मात्र घर बैठे बैठे स्मार्टफोन के माध्यम से एक टैप के माध्यम से या एक टच के माध्यम से अपनी शिकायत को तुरंत सीधे पुलिस के थाने चौकी में आप पहुँचा सकते हैं और उसका रिसिप्ट लेने के बाद उसको फॉलोअप कर सकते हैं। और ये करीब छः सात तरह की सेवाएँ हमने उसमें दी थी और ये बहुत कम समय में ही काफ़ी पॉपुलैरिटी इसको मिली। और इस मोबाइल ऐप को पहले हमने डिस्ट्रिक्ट देहरादून के हिसाब से बनाया था, बाद में पूरे गढ़वाल रेंज में और बाद में पूरे उत्तराखंड राज्य के हिसाब से इसे धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप एक्सपेंड किया था। और उस दौरान जो भी कमियाँ इस मोबाइल ऐप में काम के दौरान, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के दौरान मिली, उसको स्टेप बाय स्टेप दूर भी करते रहे। अब क्योंकि जैसे सी सी टी एन एस हमारा एक प्रोजेक्ट है, वो भी ऑलमोस्ट मतलब उसे भी हम लागू कर चुके हैं और उसमें भी कई सारे और भी फीचर्स है लागू करने हैं। तो अब मोबाइल ऐप को एक और स्टेप आगे ले जाके सी सी टी एन एस के साथ उसे जोड़ा गया है और नए फीचर्स के साथ नए तरह का मोबाइल ऐप अब पी एच क्यू के द्वारा लागू किया गया है। तो इस लिहाज से जो मोबाइल ऐप है, तमाम आपने आजकल देख रहे हैं स्मार्टफोन का युग है और जो पब्लिक है वो भी चाहती है कि ट्रांसपेरेंसी के साथ, जवाबदेहिता के साथ पुलिस काम करे और मोबाइल ऐप उसी दिशा में एक कदम था जो कि काफ़ी सक्सेसफुल रहा है।
बात करें संजय गुंज्याल की, संजय गुंज्याल चुनौती को चुनौती देने वाले अधिकारी के तौर पे माने जाते हैं, जिसका एक बड़ा प्रमाण है गढ़वाल रेंज, जो उत्तराखंड में पुलिस पुलिसिंग की दृष्टि से चुनौतीपूर्ण रेंज मानी जाती है, उसका आपने दो बार एज ए डीआईजी वहाँ पे काम देखा।
और 2010 का कुंभ मेला हो, वहाँ भी आपने एक बड़ी ज़िम्मेदारी निभाई। कुछ लोग विशेषण भी देते हैं संजय गुंज्याल सुपर कॉप, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र जैसे बड़े राज्य जहाँ पे क्राइम बहुत होता है वहाँ तो सुपर कॉप चलता है, लेकिन उत्तराखंड में सुपर कॉप किसी के नाम के साथ जुड़ा तो संजय गुंज्याल के साथ। तो एक लंबा 97 से लेके 2008 तक 18 तक का जो समय, एक लंबा आपका अनुभव है। तो कोई ऐसा अनुभव पुलिसिंग में जो आपको कभी-कभी याद आता हो तो आपको भावुक भी कर देता हो, कर देता हो, आपको रोमांचित भी कर देता हो और आपको लगता हो कि हाँ मैंने ये एक अच्छा अनुभव किया और लोगों के लिए कुछ किया।
आपका जो टोटल सवाल था उसमें दो चार आपत्तियाँ भी है। एक जो सुपर कॉप आप कह रहे हैं संजय गुंज्याल, एक्चुअल में ऐसा नहीं है, मैं स्वयं में मैं नहीं हूँ।
सर, जब आप हरिद्वार में एसएसपी थे तो
नहीं नहीं, मैं स्वयं में मैं नहीं हूँ, क्योंकि अगर मेरे कोई कंडक्ट या एक्ट रहे जो अप्रिशिएट हुए तो उसके पीछे तमाम हमारे जितने भी फोर्स रहा है, चाहे वो कांस्टेबल स्तर का हो चाहे सब इंस्पेक्टर स्तर का है, उनकी वजह से होता है। भले फेस कई बार एसएसपी या सीनियर ऑफिसर का होता है, लेकिन उसके पीछे जो उसकी सफलता है, उस सफलता के पीछे उसकी फोर्स का बहुत बड़ा हाथ होता है। और उसका रीजन भी यह है कि चाहे आ, कई बार हम लोग निर्णय लेते हैं और उस निर्णय को लेने के बाद उसको क्रियान्वित करना, फील्ड में क्रियान्वित करना हमारे सबऑर्डिनेट्स का ही काम रहता है, प्रॉपरली कराना। और इंसिडेंट हमारे पास बहुत है, कई ऐसे इंसिडेंट है जिसमें हम लोग ने हमने निर्णय लिया, फेल हुए, उससे हमने सीखा, और कई ऐसे हैं जिसमें निर्णय बिल्कुल सटीक निशाने पे लगा और उससे सफलता मिली। तो ऐसे तमाम है।
आपकी इस विनम्रता और जिस तरह से आपने अपने सबॉर्डिनेट को श्रेय दिया, मुझे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो दुनिया की सबसे बड़ी गैर सरकारी संगठन माना जाता है, उसके एक द्वितीय सरसंघ चालक थे गुरु जी, उन्होंने कहा था कि मैं नहीं तू ही, नेतृत्व का एक वाक्य दिया कि मैं नहीं तू ही, काम सब मैं करूं लेकिन अपने पीछे को श्रेय देना, ये भी एक बहुत बड़ी बात है संजय जी। केदार घाटी की जो आपदा है उसने पूरे देश में संजय गुंज्याल को एक अलग पहचान दी, जिस संवेदनशीलता से आपने वहाँ राहत एवं बचाव का कार्य किया, तो कैसा अनुभव रहा, कैसे आपने फेस किया उस फेस को?
देखिए, जो केदारनाथ की त्रासदी है ये पूरे देश में नहीं पूरे दुनिया में अनप्रेसिडेंटेड, जो कभी भी इस हाइट पे इतने बड़े लेवल पे आ, पूरे विश्व में कहीं नहीं हुआ, जिसमें कि इतने सारे हेलीकॉप्टर्स, चॉपर्स और बाय एयर रेस्क्यू हुआ था। और जो चुनौतियाँ थी, मौसम बिल्कुल विपरीत था, लगातार बारिश हो रही थी। और मुझे याद है कि जो रामबाड़ा एक छोटा सा कस्बा हुआ करता, वो पूरी तरह से समाप्त हो चुका था, वॉश आउट हो गया था।
और हम लोग जिन परिस्थितियों में मैं और मेरे साथ कुछ आईटीबीपी के भी जवान थे, हम लोग पहली बार रामपाड़ा में दो दिन बाद पहली बार पहुँचे। तो आप समझ सकते हैं कि इतने डेड बॉडीज़ और घायलों के बीच में जो विक्टिम्स थे वो दो दिन तक कैसे इतने छोटे एरिया में जहाँ चारों तरफ डेड बॉडीज़ है वहाँ फंसे हुए थे। वहाँ तक जैसे ही पहुँचे तो एक होप के रूप में हम लोग पहुँचे थे और हम लोग ने वहाँ पर एक चॉपर लैंडिंग का एक साइट बनाया पत्थर और बॉडीज़ को हटा करके, और जैसी चॉपर लैंडिंग पॉसिबल हो पाया और लगातार उस दिन जितने भी ये छोटे प्राइवेट चॉपर्स हैं जो कि यद्यपि उस हिसाब से प्रशंसा के पात्र नहीं बन पाए जो कि बाकी हमारे सरकारी जो ऑफिसर्स या चॉपर्स को मिला था, तो ये सारे प्राइवेट चॉपर्स, मैं खुद उसका साक्षी हूँ, दो दिन तक लगातार वहाँ से लोगों को निकालते रहे। पहले दिन लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास और दूसरे दिन लगभग उतने ही निकाले। और मैं ये बताना चाहूँगा कि जब हम लोग लोगों को, विक्टिम्स को उठा उठा के चॉपर्स में डाल रहे थे, तो हमारे उठाते समय ही कई लोग जो कि हमारे सामने जिंदा थे, बात कर रहे थे और चॉपर में रखते रखते उनकी मृत्यु हो गई। जो जो वो ट्रांजिशनल फेस है, जो जीवन और मरण के बीच का जो एक महीन रेखा है, उस रेखे को हमने साक्षात देखा कि लोग हंस रहे हैं, बात कर रहे हैं और उसी समय अपने सामने उनको दूसरे छोर में जाते हुए देखा। तो ये अलग तरह का एक एक्सपीरियंस था जिसने कि आप कहीं ना कहीं जो व्यक्ति सर्च एंड रेस्क्यू में लगे हुए थे उनके मानवीय पक्ष को और ज़्यादा प्रमुखता से निकालने में या जीवन को समझने में, जीवन की जो वास्तविकता है उसको समझने में आ, मदद की होगी। और और भी तमाम ऐसे केस हुए जैसे बॉडीज़ वहाँ एक बार जब पड़े हुए थे और सारे विक्टिम्स को निकाल लिया गया था, तो सरकार की तरफ से ये हुआ कि जितनी भी डेड बॉडीज़ है उसका एक सामूहिक दाह संस्कार किया जाए। उसके लिए हमने तैयारी तो बहुत बड़ी की थी कि लगभग 300-400 लोग की टीम थी और एम आई सेवनटीन हमारे लिए जो है सारे चॉपर्स डिस्पोजल पे रखे गए थे। और जब हम लोग वहाँ पहली टीम हमारी गई तो ये एक दुखद हादसा हुआ कि एकदम मौसम ख़राब हुआ और जिस चॉपर से मैं उतरा था वो चॉपर मैं केदारनाथ में उतरा, हमारे साथ करीब आठ दस लोग ही थे और बाकी टीम करीब 200-300 को और आना था। उससे पहले ही वो चॉपर का क्रैश हुआ और जो लोग नीचे लौट रहे थे, जिसमें कि हमारे आईटीबीपी, एनडीआरएफ और बाकी सिविल और एयरफोर्स के हमारे ऑफिसर्स और जवान थे, लगभग पच्चीस थी पच्चीस छब्बीस के आसपास लोग थे। सबने एक बलिदान दिया, जो ड्यूटी करते हुए एक सर्वोच्च बलिदान दिया था और उसके बाद कोई भी चॉपर दो दिन तक नहीं आया। तो ऐसे में हमें पूरा क्रिमेशन का काम करना था और उसमें हम लोग कम संख्या में तो थे, लेकिन हम लोग के जो जवानों का जज्बा बहुत हाई था। तो हम लोगों ने, मुझे याद है कि पहले दिन करीब 19-20 डेड बॉडीज़ को इकट्ठा किया, उसे जो भी विधि विधान के हिसाब से जो बेस्ट पॉसिबल है उस हिसाब से दाह संस्कार किया। वो पहला दाह संस्कार था सामूहिक रूप से और पहली बार किया गया था। उसके बाद तो लगातार कई दिनों तक ये प्रक्रिया चलती रही और एक मैसेज भी देना था लोगों को कि भले ही उनके सगे संबंधी जिनकी डेड बॉडीज़ वहाँ पड़ी है, हम लोग जो बेस्ट पॉसिबल हो सकता है हिंदी रीति रीति रिवाज के हिसाब से वो करने की कोशिश कर रहे हैं और हमने किया भी। और इसका जो एक मार्मिक और जो भौगोलिक विशेषता और चुनौती की वजह से जो हम उस समय नहीं कर पाए और दो तीन साल बाद जो अलग अलग ट्रैक रूट में जो बॉडीज़ या कंकाल के रूप में थी, उनको भी हमने बाद में करीब दो साल बाद जाकर पैदल रूट में जा जाकर वहाँ पर जो भी बॉडीज़ पड़े थे, अब तो उस, तो उस समय स्केल्टन के रूप में थे, उनको भी हमने प्रॉपरली दाह संस्कार किया है। और आज भी अगर कभी इस तरह से कहीं से कोई अगर स्केल्टन निकलता है तो वहाँ की जो स्थानीय पुलिस है वो ये काम कर रही है।
निश्चित रूप से सर, ये दुनिया की एक सबसे बड़ी आपदाओं में से एक थी और आपने जिस तरह से वहाँ अपना उत्तरदायित्व निभाया, वो आपके पारिवारिक संस्कार और आपका जो जन सेवा का जज्बा है, निश्चित रूप से उसकी वजह से ही आप ऐसा करने में सफल रहे। एक अन्य काम जिसको लेकर के आपकी बहुत चर्चा हुई, <clears throat> Dehradun जब उत्तराखंड राज्य बना तो ये कहा जाता है, लोग मजाक में भी कहते हैं और ये हकीकत भी है कि यहाँ शिक्षा और ज़मीनों में बहुत फर्जीवाड़ा होता है। तो आपने ज़मीनों का फर्जीवाड़ा देखते हुए एक एसआईटी गठित की सरकार ने और उसका डीआईजी आपको बनाया, एसआईटी का आपको प्रमुख भी बनाया, लैंड एसआईटी, तो उसके क्या अनुभव रहे?
देखिए, बेसिकली शासन के द्वारा निर्णय लिया गया था कि जो डीआईजी रेंज है वो डीआईजी रेंज के जो कर्तव्य है उसके साथ साथ लैंड से रिलेटेड जितने भी मैटर्स है उनको भी देखेंगे। उसमें अलग से कोई आ, कोई ऐसे पावर या अथॉरिटी नहीं दी गई थी। एक कार्य और जो आपके मैंडेट में या आपके जो डीआईजी रेंज के रूप में या आईजी रेंज के रूप में कार्य है उसको बढ़ाया गया था। उसमें एक छोटी सी टीम बनाई गई और टीम काफ़ी चुनिंदा और बहुत अच्छे हमारे जो आयोज रहे उनको लिया गया था। और शुरुआत में बहुत कम एप्लीकेशंस आए, मुश्किल से एक महीने में करीब पंद्रह या बीस एप्लीकेशंस आए थे। उन एप्लीकेशंस में कुछ जेन्यून थे, तो जिन जेन्यून पे हमने काम स्टार्ट किया और उसमें केस रजिस्टर करके कार्रवाई की, तो धीरे धीरे इसकी विश्वसनीयता बढ़ती चलेगी। और जो तमाम ऐसे जो हमारे कई बार सिस्टम भी इस तरह से है कि थाने चौकी में जिनको किसी वजह से, क्योंकि थाने चौकी में कई बार क्या होता है कि जो लूट डकैती और बाकी तरह के जो क्राइम है, अपराध है, जिसे जघन्य अपराध माना जाता है, उस को लोग ज़्यादा प्राथमिकता से देखते हैं। और ऐसे में जाने अनजाने जो ज़मीन संबंधित विवाद है उसमें लोग जनरली इसे रेवेन्यू डिपार्टमेंट में या कोर्ट में या अन्य विभागों में टालने की कोशिश भी होती है। तो उस प्रथा को दूर करते हुए यदि उसमें कोई आईपीसी से रिलेटेड, जिसे कि आप 400 बीसी आम भाषा में कहते हैं, इससे रिलेटेड अगर कोई ऐसा एलिमेंट है जो कि अपराध की श्रेणी में आता है, उसको हम लोग चेक करते थे। अगर अपराध की श्रेणी में आता है और वास्तव में वो विक्टिम है और उसकी जो कंप्लेन है उसमें सच्चाई है, तो उसमें हम लोगों ने बहुत इफेक्टिव कार्रवाई की और उसमें किसी को बख्शा नहीं। और बहुत कम समय में क्योंकि ये कार्रवाई हुई और बहुत तेज़ी से भी लोगों को उसका रिजल्ट भी देखने लगा।
बिल्कुल सर, एक सवाल और मेरे मन में आ रहा है। आपको मैं देखता रहता हूँ कि पर्वतारोही कई दलों का आप नेतृत्व करते हैं, इतनी व्यस्तता होने के बाद भी आपने कई अभियानों में नेतृत्व किया एक नायक के तौर पे, तो ये क्या आपका शौक है या विभाग की तरफ से दी गई जिम्मेदारी?
देखिए, जिस जहाँ से मैं, जहाँ मैं पैदा हुआ था वो अपने आप 3000 मीटर से ऊंचाई पे वो गांव है। बचपन से पहाड़ों में पले बले और तो वहीं पढ़ाई भी की, तो एक, एक लगाव तो है ही, जड़ों से एक जड़ों के प्रति लगाव और झुकाव है ही। और जब भी कभी मौका मिलता है तो हम लोग हाई एल्टीट्यूड एरिया में ट्रैक के लिए जाते हैं। और जब ये एसडीआरएफ का गठन हुआ तो एसडीआरएफ के गठन में भी हमारे पास हाई एल्टीट्यूड क्षेत्र में और जैसे केदारनाथ में भी आपने देखा होगा कि इन क्षेत्रों में जो कि बहुत दुर्गम है और हाई एल्टीट्यूड एरिया है, वहाँ पर सर्च एंड रेस्क्यू को कंडक्ट कराना बहुत चुनौतीपूर्ण कार्य है। तो ऐसे में ज़रूरी है कि हाई एल्टीट्यूड या माउंटेनिंग के क्षेत्र में हमारी एक्सपर्टीज डेवलप हो।
एक महत्वपूर्ण सवाल सर छूट रहा था, आपका एक लंबा अनुभव है और आप बहुत ही तेज तर्रार आईपीएस में शुमार किए जाते हैं। सोशल मीडिया आज न केवल इंडिया बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक चुनौती के तौर पे पेश है। बहुत सारे अवसर भी उसने पैदा किए हैं, लेकिन उससे कहीं अधिक चुनौतियां भी पेश की हैं। आप अक्सर अखबारों में भी देखते हैं कि व्हाट्सएप, फेसबुक से तमाम अफवाहें फैलती हैं और उसकी वजह से पुलिस के सामने बहुत बड़ी चुनौती पेश आती है। तो बात करें अगर उत्तराखंड पुलिस की, तो उसमें कितना आप तैयार पाते हैं उत्तराखंड पुलिस को सोशल मीडिया की चुनौती से निपटने?
देखिए, उत्तराखंड पुलिस के की देखा जाए संख्या बल में मुश्किल से आप देखेंगे पच्चीस हज़ार के आसपास, पच्चीस से तीस हज़ार के बीच में है। लेकिन अगर क्वालिटी के हिसाब से देखा जाए तो उत्तराखंड पुलिस ने जो विकास किया है वो बहुत तेज़ी से किया है। और उस लिहाज से जो सोशल मीडिया की चुनौतियां है वो बाकी जगह पे जो मेट्रोज में तो बहुत तेज़ी से बढ़ी है, अब उत्तराखंड में भी ये अछूता नहीं है। लेकिन समय रहते हुए हम लोगों ने, जैसे आपने देखा होगा कि ऑलरेडी हमारे पास साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन है, एसटीएफ को अलग से तैयार किया गया है और आप देखेंगे जितने भी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर और इक्विपमेंट साइबर क्राइम से रिलेटेड हमें ज़रूरत है वो सब हम लोग मॉडर्नाइजेशन के तहत ले चुके हैं और एसटीएफ के पास ये सारे संसाधन उपलब्ध है।
उत्तराखंड के बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके संजय गुंज्याल रोल मॉडल हैं। ऐसे बच्चों के लिए कि किन किन कठिन परिस्थितियों में संजय गुंज्याल गुंजी से निकल करके देश की पुलिसिंग में एक बड़ा नाम बन जाता है। तो कुछ ऐसी चीज़ें बताइए अपने बारे में कि किस तरह से आपका पालन पोषण हुआ, पढ़ाई लिखाई हुई।
देखिए, जैसे आपने कहा गुंजी हमारे वजह से नाम नहीं आया। गुंजी का पुराना अपना एक नाम है। गुंजी एक सीमांत देखा जाए बॉर्डर गार्डिंग फोर्स के रूप में वहाँ के लोग देश की सीमा की रक्षा कर रहे हैं। और मैं ये नहीं कहूँगा कि हर कोई सारे बच्चे पुलिस ऑफिसर ही बन सकते हैं। मेरा तो सिर्फ यही कहना है कि चाहे आप किसी भी फील्ड में हो, चाहे आप किसी भी रैंक में हो, किसी भी फील्ड में हो, किसी भी सेवा में हो, जहाँ भी हो, आप कोशिश करें उस जो भी आपकी ड्यूटीज़ है उसके साथ ईमानदारी से आप परफॉर्म करें।
अगर आपको अपनी सफलता का श्रेय देना हो, चूँकि जिस स्टेज पे आप हैं ये एक सफल व्यक्तित्व का प्रमाण है, किसे देना चाहेंगे? चंद शब्दों में देना हो तो किस
अगर आप प्रोफेशनल रूप में देखेंगे तो आ, मैं आ, मैं सफल नहीं हूँ, हम लोग सफल हैं। मेरे साथ जितने भी लोग मेरे से जुड़े हुए हैं वो सभी लोग सफल हैं। तो इसलिए एक व्यक्ति विशेष को तो मैं देना नहीं चाहूँगा, लेकिन हाँ, इसमें सभी का मिला जुला जो है प्रयास रहता है।
एसडीआरएफ के आईजी के नाते हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
डिजास्टर के लिहाज से जन जागरूकता, उससे उसके लिहाज से जो भी आपदा से जो हानियाँ होती है उसके प्रभाव को कम करने की जो कोशिश है हर स्तर पे होनी चाहिए। एक व्यक्ति के रूप में होनी चाहिए, एक परिवार के रूप में होनी चाहिए, समाज के अंग के रूप में होनी चाहिए। अगर हर कोई इस दिशा में कार्य करेगा तो जो हमारी भौगोलिक विशेषता की वजह से जो ये आपदा संभाव्य राज्य में है, ये इसकी जो हानि है उसको काफ़ी हद तक कम करने में हम लोग सफल रहेंगे।
आप हमारे शो में आए, हमको अपना बहुमूल्य समय दिया, अपने अनुभव शेयर किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you, thank you.
ये थे हमारे साथ एसडीआरएफ के आईजी senior police officer Sanjay Gunjyal ji, जिन्होंने बहुत विस्तार से उत्तराखंड में <clears throat> आपदाओं के बारे में बताया और किस तरह से एसडीआरएफ उन आपदाओं में राहत एवं बचाव कार्य के लिए प्रयासरत है और एसडीआरएफ का अगला टारगेट क्या है, उनका लक्ष्य क्या है और आने वाले समय में किस तरह से इस राज्य की सेवा करेंगे उसके बारे में भी विस्तार से बताया। अगले सप्ताह मिलेंगे ऐसे ही किसी अन्य शख्सियत के साथ, तब तक आप देखते रहिए फेस टू फेस।